देखिए, सीबीआई को शक है कि हजारीबाग में नीट परीक्षा का पेपर लीक हुआ। इसके लिए अब दो चीज़ों को समझने की ज़रूरत है कि क्या oasis स्कूल से पेपर लीक हुआ या ट्रांसपोर्टेशन के दौरान हुआ। देखिए, पिछले दो दिनों से सीबीआई की टीम हजारीबाग में चरही स्थित सीसीएल गेस्ट हाउस में oasis स्कूल के प्रिंसिपल एहसानुल हक से पूछताछ कर रही है। आज सुबह एहसानुल हक के परिजनों को यहाँ पर बुलाया गया था, वो अपने परिजनों से मिले। इसके बाद सीबीआई की जो टीम है एहसानुल हक को लेकर रांची की तरफ निकली थी, लेकिन बीच रास्ते से ही टीम वापस लौट आई। यहाँ पर जो है पूछताछ जो है जारी है एहसानुल हक से। और आपको बता दें, टोटो चालक से भी पूछताछ हो रही है। दरअसल तीन मई को जो कुरियर ऑफिस है हजारीबाग में ब्लू डार्ट का, वहां से ई रिक्शा पर प्रश्न पत्र वाले ट्रंक एसबीआई बैंक ले जाए गए थे, लेकिन सीबीआई जो है ये पता करने में जुटी है कि आखिर कुरियर ऑफिस से बैंक जाने में ई रिक्शा वाले को कितना समय लगा। जो दूरी है वो करीब दो किलोमीटर की है। सीबीआई जो है इस पहलू पर भी काम कर रही है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि टोटो चालक कुरियर ऑफिस से सीधा एसबीआई बैंक जाने के बजाय तीन मई को oasis स्कूल गया, प्रश्न पत्र वाले बॉक्स लेकर, वह वहां पर क्या पेपर लीक हुआ, वह क्या उसके बाद तीन मई को ही स्कूल से बैंक प्रश्न पत्र वाला बॉक्स ले जाया गया। तो इन तमाम पहलुओं पर जो है सीबीआई की टीम जो है काम कर रही है, सवाल पूछे जा रहे हैं। और आपको बता दें, पाँच मई को नीट परीक्षा थी, लेकिन चार मई को पटना के खेमनी चक स्थित लर्न प्ले स्कूल में 20 से 25 अभ्यर्थियों को प्रश्न पत्र और उत्तर दिया गया था। रात भर उत्तर रटवाया गया था। दावा ये किया गया अभ्यर्थियों के द्वारा कि अगले दिन परीक्षा में वही प्रश्न पूछे गए थे। तो उसी स्कूल की छत से पुलिस को जला हुआ प्रश्न पत्र मिला था, उस पर सीरियल कोड लिखा था। जब उसकी जांच हुई तो पता चला कि ये सीरियल कोड जो है हजारीबाग के oasis स्कूल का है। तो सीबीआई की टीम जांच करने में जो है लगी हुई है। अब क्या कुछ बड़ा एक्शन भी होता है, इसी पर जो है वो सबकी नज़रें टिकी हुई हैं। कैमरा पर्सन विशाल राय के साथ शशांक कुमार, ABP news, hazaribagh.